हे गाइस, गुड मॉर्निंग। और आज की मॉर्निंग की शुरुआत हो रही है कुछ इस तरीके से। मैं आपको बाहर का नज़ारा दिखा रही हूँ किचन की विंडो से। कुछ इस तरीके का है। ये सुबह का सेवन थर्टी का टाइम है। मैंने फ्रेश अप में हो चुकी हूँ उठ के और यहाँ मैं अपने लिए अपनी अदरक वाली चाय बना रही हूँ। मुझे हैबिट है सुबह चाय पीने का, इसलिए मेरे दिन की शुरुआत कुछ इस तरीके से होती है। पहले मैं चाय पीती हूँ और उसके बाद मैं कुछ अपने काम करती हूँ। और मैं कभी भी खाली चाय नहीं पीती हूँ, मैं उसके साथ कुछ ना कुछ स्नैक्स लेना पसंद करती हूँ। मैंने यहाँ पे बिस्किट्स लिया है कुछ और मैं ये चाय के साथ लूँगी। चाय पीने के बाद होते हैं मेरे सब काम चालू। मैं यहाँ पे सुबह का नाश्ता बना रही हूँ। मैंने फोर एग लिया हुआ है यहाँ पे, मैं उनको अच्छे से फेंट लूँगी। मुझे यहाँ पे Egg bhurji बना के रेडी करना अपने हस्बैंड और बच्चों के लिए। देखिए एग रेडी हो चुका है। मैंने पैन लिया है, उसमें ऑयल ऐड किया, रिफाइंड ऑयल है ये। और मैंने एक ऑनियन और ग्रीन चिल्ली ऐड किया है। बड़ा ऑनियन था, मैंने फाइन चॉप कर लिया है। और अभी मैं इसको पका लूँगी कुछ टाइम के लिए स्लो फ्लेम पे। गोल्डन ब्राउन होने तक हमको ये पका लेना है। और इसका हम Egg bhurji बना के रेडी करेंगे। इसमें कुछ मसाले ऐड करना है, हल्दी पाउडर, रेड चिल्ली पाउडर, धनिया पाउडर, गरम मसाला पाउडर, स्वाद के अनुसार नमक। आप कम ज़्यादा कर सकते हो मसालों में, जैसी आपकी पसंद है। और इन सबको भी हमें लो फ्लेम पे थोड़ी देर के लिए पका लेना है। और ये अच्छे से देखिए पक चुके हैं। अभी मैं यहाँ पे हरा धनिया ऐड करूँगी, इसको भी मिक्स कर लेना है अच्छे से। देखिए ये हो चुका। अभी जो हमने एग रेडी करके रखा था वो इसमें ऐड कर देंगे। और मैंने यहाँ पे गैस को स्लो ही रखा है, अच्छे से मिक्स कर लेना है। तब तक हमारा bhurji बनके रेडी नहीं होएगा। हमें इसी तरीके से मिक्स कर लेना स्लो फ्लेम पे। मैंने गैस को लो ही रखा है, ध्यान रहे अगर हम फास्ट करेंगे तो ये जल जाएगा और हमारा अच्छा bhurji बन के रेडी नहीं होगा, इसलिए गैस को स्लो ही रखना है। इस तरीके से हमें चलाते जाना है और ये ना बिल्कुल ही खिला खिला बन के रेडी हो जाएगा। लो फ्लेम पे ही हमें कुछ टाइम तक के लिए ऐसे चलाना है इसको। और थोड़ी ही देर में आप देखोगे, देखिए बन के रेडी हो गया ये इस तरीके से। आप इसे पराठे के साथ खा सकते हो, रोटी के साथ खा सकते हो, जैसे भी आप खाना चाहो इसको खा सकते हो। मिनटों में बन जाता है और अच्छा बन के रेडी होता है। मैं ये तो नहीं कहूँगी स्वादिष्ट बनता है क्योंकि मैं एग नहीं खाती हूँ तो इसका कैसा टेस्ट होता है मुझे नहीं पता, बट मेरे बच्चे खाते हैं, हस्बैंड खाते हैं, वो बताते हैं अच्छा बनाए तो अच्छा ही टेस्ट होगा फिर।
तो आप ज़रूर से बनाइएगा पराठों के साथ, चपाती के साथ, जैसे भी आपको खाना हो ज़रूर से खाइएगा। और ये बन के रेडी हो गया, मैं इसको सर्व कर लूँगी। लुक एट दिस, कितना अच्छा लग रहा है ना। और यहाँ मैंने कुछ आटा लिया हुआ है, उसके अंदर मैं सॉल्ट ऐड करूँगी। फर्स्ट यहाँ पे मैं आटा लगा के रेडी कर लूँगी। एक्चुअली मैं बना रही हूँ हरी मटर के पराठे। पराठे बनाने से पहले मैं पसंद करती हूँ आटा लगा के मैं साइड में रख दूँ, क्योंकि आटे को हमें रेस्ट देना बहुत इम्पोर्टेंट होता है। आटे को जितना रेस्ट देते हैं उतना ही अच्छा हमारा आटा बन के रेडी होता है। आटा लग चुका है, मैं इसको रेस्ट पे रख दूँगी। मैंने यहाँ पे onion, garlic, green chilli, ginger और हरा मटर, ये सब मैंने ले लिया है। मैंने ऑनियन गार्लिक को फाइन चॉप नहीं किया, मैंने मोटा मोटा ही रखा है। कढ़ाई लिया, उसमें मस्टर्ड सीड ऑयल ऐड किया है, जीरा ऐड किया है और ये जो मैंने सब कट करके रखा था मैं इसमें ऐड कर दूँगी। Onion, garlic, green chilli, ginger, इन सबको मैंने फाइन चॉप इसलिए नहीं किया है क्योंकि हमें मिक्सर करना है, मिक्सी में पीस लेना है, इसके लिए मैंने थोड़ा मोटा मोटा ही कट किया है। इसको गोल्डन ब्राउन होने तक हमको पका लेना है लो फ्लेम पे। ऑनियन पक के रेडी हो गया, मैं इसमें अपने हरे मटर इसमें ऐड कर दूंगी और हमें ये भी लो फ्लेम पे कुछ टाइम के लिए पका लेना है। देखिए कलर चेंज हो गया है मटर का, ऑलमोस्ट पक चुका है। अभी मैं इसमें मसाले ऐड करूँगी। हल्दी पाउडर, रेड चिल्ली पाउडर, स्वाद के अनुसार सॉल्ट, गरम मसाला, धनिया पाउडर। आप चाहो तो यहाँ पे आमचूर पाउडर ऐड कर सकते हो। कर लीजिए इनको अच्छे से मिक्स और कुछ टाइम के लिए स्लो गैस पे इनको भी पका लीजिए। मसाले अच्छे से पक जाएंगे, मटर में उनका फ्लेवर आ जाएगा, तब तक हमको पकाना है। ये बन के रेडी हो गया। मैंने थोड़ा ठंडा किया है। ठंडा करने के बाद हम मिक्सी में इनको एक पीस लेंगे और याद रहे हमें इसमें पानी ऐड नहीं करना है, हमको इसी तरीके से पीस लेना है। ये देखिए मटर का मसाला बन के रेडी हो गया है। मैं प्लेट के अंदर इसको निकाल लूँगी। लुक एट दिस, कितना अच्छा बन के रेडी हुआ है ना। मैंने मटर का कचौड़ी भी बना के रखा है। अगर आपको रेसिपी चाहिए तो मेरे चैनल पे जाके आप चेक कर सकते हो। मेरा सब रेडी हो गया, मैं फटाफट से पराठे बना के कंप्लीट कर लूँगी। मैंने आटे में से थोड़ा सा ऐसे लोई ले लिया है और इस तरीके से जैसे हम कचौड़ी बनाते हैं, आलू के पराठे बनाते हैं, सेम इसी तरीके से बनाना है। बहुत ही इजी है, बहुत सिंपल है, आप इन्हें बना सकते हो। ये फटते भी नहीं हैं, बाहर भी नहीं निकलते हैं और फूले फूले बहुत ही अच्छे ये पराठे बन के रेडी होते हैं।
आप इन्हें दही के साथ खा सकते हो, चाय के साथ खा सकते हो, बहुत ही स्वादिष्ट लगते हैं। और अचार के साथ तो स्पेशली बहुत ही, और गरम गरम बटर के साथ बहुत अच्छे लगते हैं। तो आप ये ज़रूर से बनाइएगा, आपको पसंद आएगी ये रेसिपी। एक बार बना के ज़रूर देखिएगा मेरे कहने से, बिलीव मी, आपकी फैमिली में आपके बच्चे सबको ये पसंद आने वाला, बट खवाइएगा गरम गरम मक्खन के साथ या बटर के साथ। देखिए मैंने रोल कर लिया है, तवा रखा, तवा गरम हो चुका, मैं इसको डाल दूंगी और स्लो गैस पे ही हमें दोनों तरफ से पका लेना है। और फिर मैं इसमें ऑयल ऐड करूंगी। आप चाहो तो बटर में भी सेक सकते हो, मैंने यहाँ पे रिफाइंड ऑयल का यूज किया है। लो फ्लेम पे ही हमको ये पका लेना है। और बिल्कुल लाल ये मतलब बन के रेडी हुआ था, क्रंची, बहुत ही स्वादिष्ट बने थे ये पराठे। देखिए कैसे फूल गया है, देखिए लुक एट this, कितना अच्छा कलर आया है ना। और ये गरम गरम तो बिलीव मी बहुत ही स्वादिष्ट लगते हैं, तो आप ज़रूर से बनाइएगा। और फिर मिनटों में बन के रेडी भी हो जाते हैं। मेरा एक बन गया, मैं उसको साइड कर लूँगी और इसी तरीके से मैं सारे बना के कंप्लीट कर लूँगी। स्लो गैस में हमको ये पकाना है, फटाफट से बन जाते हैं ये। इस तरीके से मैंने ऑयल ऐड किया, स्लो गैस पे हम इनको सेक लेंगे। और इनकी खासियत ये मटर के पराठे ज़रूर फूलते हैं। देखिए जितने भी मैंने पराठे बनाए थे सारे फूले थे। मैं इसी तरीके से सारे बना के कंप्लीट कर लूँगी। कितना अच्छा कलर आया है ना। तो देरी किस बात की, इतने अच्छे मटर आ रहे हैं बाहर मार्केट में, आप ज़रूर से ही बनाइएगा। लुक एट this, कितना अच्छा पराठा बन के रेडी हुआ है ना। अभी हम इनको करेंगे सर्व। मैंने यहाँ पे आम का अचार, टमाटो केचप और दही, इन सब के साथ मैंने इनको सर्व किया है। आप चाहो तो इन्हें अचार के साथ, किसी के भी साथ आप इनको एंजॉय कर सकते हो। देखिए मैं आपको खोल के दिखाती हूँ। देखिए लुक एट this, कितना अच्छा ये पराठा बन के रेडी हुआ है। मुझे ज़रूर बताइएगा कमेंट करके मटर के पराठे की रेसिपी आपको कैसी लगी। और मटर का पराठा एंजॉय कीजिए। और मैंने आज आपके साथ दो रेसिपी शेयर की हैं, Egg bhurji और मटर का पराठा। तो मुझे ज़रूर से कमेंट करके बताइएगा ये रेसिपी कैसी लगी आपको। और इसके बाद सब काम हो गया था तो मैं ये सब क्लीन कर लूँगी, गैस को पोंछ दूँगी और सारे बर्तन वगैरह भी मैं वॉश करके रख दूँगी।
मेरा यही है मतलब मैं मैं खाना बना के ऐसे ही नहीं छोड़ती हूँ गैस को। मेरा मतलब मैं खाना भी बाद में खाती हूँ, पहले मैं गैस क्लीन करती हूँ, बर्तन वॉश करती हूँ, उसके बाद मैं खाना खाने बैठती हूँ। मतलब एक हैबिट के जैसा ही बट अच्छी हैबिट है, ऐसे ही करना चाहिए। ब्लॉग अच्छा लगा हो तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब अभी तक नहीं किया है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और पराठा एंजॉय कीजिए। Thank you for watching.